गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। तो देखिए कि देखिए स्टूडेंट्स, हम इस वीडियो में सिंधु घाटी सभ्यता के नगर बनवाली के बारे में पढ़ेंगे और सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में महत्वपूर्ण बातें और सिंधु घाटी सभ्यता के जो अन्य नगर हैं उनके बारे में हमने पहले पढ़ लिया है। तो सिंधु घाटी सभ्यता का जो ये नगर है बनवाली, इसको बनावली नाम से भी जाना जाता है। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, सिंधु घाटी सभ्यता है उसका काल था 2500 ईसा पूर्व से 1500 ईसा पूर्व। और वैसे तो सिंधु घाटी सभ्यता में नगरों की संख्या 1000 से 1500 तक की मिली है, लेकिन हमें उन्हीं नगरों के बारे में पढ़ना है जो परीक्षा में पूछे जाते हैं। और उन्हीं जो महत्वपूर्ण नगर, जो सिंधु घाटी सभ्यता के महत्वपूर्ण नगर हैं, पहले इनमें इनकी संख्या छः थी, अब इनकी संख्या सात हो गई है। और इन्हीं में से एक नगर है बनवाली, ठीक है। और जो सात नगर हैं सिंधु घाटी सभ्यता के, उनमें से हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, लोथल, चन्हुदड़ो के बारे में हमने पढ़ लिया है और बाकी बनवाली के बारे में हम पढ़ेंगे इस वीडियो में, और धोलावीरा के बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे। तो इस प्रकार से सिंधु घाटी सभ्यता के जो प्रमुख नगर हैं, जो नगरों की लिस्ट में आते हैं, कई बार प्रश्न पूछ लेते हैं कि भाई लोथल है वह सिंधु घाटी सभ्यता की कौन सी लिस्ट में आता है, वो है नगर, ठीक है। तो हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, लोथल, चन्हुदड़ो, बनवाली और धोलावीरा, ये सिंधु घाटी सभ्यता के नगरों की लिस्ट में आते हैं। और इन्हीं सब के बारे में हम सिंधु घाटी सभ्यता के जो नगर हैं इनके बारे में हमने महत्वपूर्ण बातों को पढ़ भी लिया है और आगे धोलावीरा के बारे में भी हम पढ़ेंगे। तो ये एग्जाम के तौर से ये चैप्टर बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो देखिएगा, जो बनवाली नामक जो स्थल है ये है, इसको हम बनावली भी कह सकते हैं, कई बार बनवाली कई बार बनावली नाम से भी इसको बोला गया है। तो ये एक सैंधव सैंधव जो सभ्यता है उसका एक प्रमुख स्थल है, प्रमुख नगर है और यह है हरियाणा के हिसार जिले में घग्गर नदी के किनारे स्थित है, ठीक है ना। और जो घग्गर नदी है इसका प्राचीन नाम क्या था? सरस्वती। और अब जो आधुनिक काल में जो घ <coughs> सॉरी आधुनिक काल में जो घग्गर नदी है इसका नाम है या तो इसको बोल देते हैं मृत नदी, क्योंकि यह नदी लुप्त हो चुकी है, या फिर इसको लेटी हुई नदी के नाम से भी जाना जाता है। और सरस्वती नदी है, इसको प्राचीन काल में दस्तवती नदी भी कहा गया था, अर्थात घग्गर नदी का प्राचीन नाम सरस्वती नदी, दस्तवती नदी और एक आपका मृत नदी, लेटी हुई नदी आदि उपनामों से इसको जाना गया। कई बार पूछ लेते हैं घग्गर नदी के बारे में, तो इसके उपनाम तो आपको यहाँ पे अच्छे से इसको ध्यान में रखना है। तो देखिएगा, जो ये बनवाली नामक स्थल है, इसका जो उत्खनन है ये उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में आर.एस. विष्ट, जिनका पूरा नाम क्या है, रविंदर सिंह विष्ट, इन्होंने करवाया था। और बनवाली का जो बनवाली नामक जो नगर है उसकी स्थिति क्या है, वो हरियाणा के हिसार जिले में घग्गर नदी के किनारे स्थित है। उत्खनन का कार्य या खुदाई का कार्य किसने करवाया, आर.एस. विष्ट ने। कब हुआ, उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में। कई किताबों में उन्नीस सौ तिहत्तर मिलेगा आपको, कई में चौहत्तर मिलेगा, तो उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में, ठीक है। और इस स्थल से हड़प्पा संस्कृति के तीन स्तर प्राप्त हुए हैं। तो जो महत्वपूर्ण बात है वो क्या है कि जो बनवाली नामक स्थल है यहाँ से हड़प्पा संस्कृति के तीन स्तर मिले हैं। वो कौन कौन से हैं तीन स्तर? प्राक हड़प्पा, विकसित हड़प्पा और उत्तर हड़प्पा। अर्थात हड़प्पा से पहले की सभ्यता के साक्ष्य, हड़प्पा कालीन और उत्तर हड़प्पा, अर्थात हड़प्पा के बाद के साक्ष्य भी यहाँ से हम प्राप्त करते हैं। और जो बनवाली है यहाँ से जल निकासी प्रणाली, जो सिंधु सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है, उसका अभाव यहाँ पर मिला है। ये एकमात्र स्थल ऐसा है जहाँ से जल निकासी प्रणाली का अभाव प्राप्त हुआ है। यहाँ से हड़प्पाकालीन मिट्टी के उत्कृष्ट बर्तन, सेलखड़ी की अनेक मुहरें आदि अवशेष प्राप्त हुए हैं। और बनवाली से सिंधु सभ्यता के शहरों के सभी लक्षण दिखाई देते हैं। और यह है नगर समृद्ध लोगों का नगर था। यहाँ से एक मकान से धावन पत्र वॉश बेसिन लगा हुआ मिला है। अब देखिएगा, थोड़ा सा एग्जाम की दृष्टि से मैं आपको यहाँ पे महत्वपूर्ण बातों के बारे में बताऊंगी जो बनवाली से संबंधित हैं। ये क्या है, मिट्टी से बने हल तथा मिट्टी के बने खिलौने यहाँ से मिले हैं। यह समृद्ध लोगों का नगर था। और बनवाली से गेहूं और जौ के साग से मिले हैं। तो कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि भाई अच्छी किस्म के जौ कहाँ से मिले हैं, वो है आपका बनवाली।
और ये हमने आपको बता ही दिया है कि जो बनवाली है यहाँ से जल निकासी का अभाव था, ये सिंधु घाटी सभ्यता का एकमात्र स्थल ऐसा है जो जल निकासी का जहाँ पे अभाव था वो था बनवाली। यहाँ के मकानों से अग्निवेदियाँ भी प्राप्त हुई हैं, खुदाई में प्राप्त अन्य वस्तुएं, देखो अग्निवेदियाँ भी प्राप्त हुई हैं यहाँ से, और अन्य वस्तुएं जैसे मृदभांड, मुहरें, ठप्पे, बटखड़े, गुरियाँ, चूड़ियाँ आदि यहाँ से प्राप्त हुए हैं। यहाँ से मिट्टी का बना हल तथा कुछ नारी मूर्तियाँ भी मिली हैं। जौ के दाने भी काफ़ी मात्रा में मिले हैं और अच्छी किस्म के जौ के दाने यहाँ से प्राप्त हुए हैं। सड़कों तथा नालियों के अवशेष, मन के, तांबे के बाणाग्रह, चाट के फलक, पकाई मिट्टी की मुहरें भी प्राप्त यहाँ से हुई हैं। अब देखिएगा, कई बार, हजारों बार परीक्षा में पूछा गया क्वेश्चन है कि हल की आकृति जो खिलौने के रूप में है, जो मिट्टी का बना हुआ है, वो कहाँ से मिली है? वो है आपकी बनवाली। ये आपको ध्यान में रखना ही रखना है। कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, तो आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है इस बात को कि मिट्टी का बना हल जो किस रूप में है, खिलौने के रूप में है, वो कहाँ से मिला है? बनवाली से मिला है। और ऐसे भी पूछ लेते हैं क्वेश्चन कि भाई जो बनवाली है वह सिंधु घाटी सभ्यता का कोई साधारण सा स्थल है या फिर प्रमुख नगर है, तो वो आपका बनवाली वह नगर के रूप में है। बनवाली है यह नगर अपनी योजना की दृष्टि से सुतकोटड़ा और कालीबंगा के पश्चिमी टीलों से मिलता जुलता है, ठीक है ना। तो जो दो टीले मिले हैं उनमें से जो पश्चिमी टीला है उसे जो बनवाली है उसका टीला है वह सुतकोटड़ा और कालीबंगा से मिल रहा है। कालीबंगा के बारे में भी हमने पहले अच्छे से पढ़ा है, कालीबंगा के बारे में आप अच्छे से डिटेल वहाँ पे देखिएगा। तो देखिए यहाँ पर एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता का ऐसा नगर जो प्राक हड़प्पा कालीन है वो है आपका एक तो बनवाली और एक है कालीबंगा। तो क्वेश्चन में यदि पूछें तो दोनों ऑप्शन नहीं आएंगे कभी भी प्राक हड़प्पा से संबंधित, या तो कालीबंगा आएगा या फिर वहाँ पे बनावली आएगा। तो आपको, लेकिन आपको ध्यान में रखना है कि भाई कौन से नगर सिंधु घाटी सभ्यता के ऐसे नगर हैं जो प्राक हड़प्पा से संबंधित हैं, वो हैं सुतको, सॉरी आपका कालीबंगा और बनावली, ठीक है।
तो धन्यवाद स्टूडेंट्स, हमने यहाँ पर बनवाली के बारे में पढ़ा और ऐसे ही इतिहास से संबंधित और भी आपको नए नए वीडियो मिलेंगे। इसलिए आप लोगों को हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और हमारे जो WhatsApp पे बने जो ब्रॉडकास्ट चैनल है उससे भी आप लोग जुड़ें ताकि आपको नई नई इतिहास से संबंधित नई नई पोस्ट और नए नए वीडियोज़ मिलें। Thank you.